नमस्कार दोस्तों आपको मेरे यूटूब चैनल में फिर से सौगत है जिसका नाम है बाई सेल सिगनल सॉप्ट है तो अगर आप सेयर मार्केट में काम करते हैं और लोज से परिसान है या फिर आप जितने एक्सपेट कर रहे हैं उदना रेटान आपको नहीं मिल रहा है तो साथ टाइम निकल के मेरा वीडियो को देख लिजिए साइध आपके लिए कुछ बेनिफिट हो सकता है आज को मैं निफ्टी फ्यूचर का उपर बेस करके एकस्प्रेनेशन देने जा रहा हूँ तो आज को 24 सेप्टेंबर है तो मार्केट काफी फ्लैट है तो आज को ग्रीन केंडल है मतलब अगले दिन का कोई बाय का कॉल केरी फोरड हो रहा है चल रहा है तो ये कॉल कब तक कंटिन्यू करेगा मीडिल में आपको दो ग्रीन कलर का लाइन दीख रहा है जो इस पॉइंट पर आके देखिए आपस में क्रॉस ओबर होके पिंक हो गया है इन द इंडिकेटर का बारे में देखे है तो ये भी वाइड लैन को तोर के नीचे का तरब आ गया है तो ये इंडिकेटर और ये इंडिकेटर दोनों ही आपको संकेत दे रहा है ग्यारा बज़ का दस मिनिट पे ही जो मार्केट का जो ट्रेंड है वो नीचे का तरब जाने वाला तो सुबह को market थोरा सा flat रहा बट 11 बजे का बाद ही आपको एक notification मिल गया जो market का जो trend है नीचे का तरफ जाने वाला है बट आपको signal के लिए wait करना है आप यहाँ पर sale नहीं कर सकते signal जैसे बना था यहाँ पर ही जो rate color का arrow है यह आपका signal है तो जब भी कोई signal बनेगा आपका screen का उपर automatically notification आ जाएगा उसी time left hand side में आपको यह dialogue box दिखाए देगा जिसमें उसका details लिख के आएगा जो कौन सा value में sale दिया है targets, stop loss, each and everything अब question है जो यह जो call बना था उपर में देखिए आपको timing सो कर रहा है 12 बचकर 10 मिर्ट का 12 10 पिए तो इस time जो sale का call बना था तो यह call कितना सही था क्या क्या चीज हम लोग को देखना है नीचे का जो ribbon है उसका color already red हो चुका है पहले देखिए उसका color green था middle का जो line है pink होके नीचे आ रहा है नीचे का जो line indicator है वो भी wide line का नीचे movement कर रहा है मतलब market selling trend में है बट यहाँ पर कोई star नहीं बना था तो star के लिए आपको थोड़ा wait करना परा और star बना यहाँ पर 12 बचकर 35 मिनिट पर तो 12 बचकर 35 मिनिट पर जो star बना था वहाँ से जा के आपका call confirm हो रहा है जो आप यहाँ से trade ले सकते है तो इसका बाद भी अगर आप trade लेते है तो इसका बाद भी अगर आप trade लेते है तो इखिए minimum यह target 1 तक देखे गया बट खास moment नहीं किया market flat कर दिया और दीरे दीरे यहाँ से reverse होने लगा और इस candle पर आपको दिखाई दे रहा है middle का जो दो pink line है जो आपस में crossover होके फिर green हो गया तो दीखे यहाँ से लेकिए यहाँ तक थोड़ा भू trend selling के लिए था तो selling के लिए था इसलिए यहाँ पर trend जो था pink color का था और यहाँ से फिर green हो गया तो यहाँ से bind trend शुरू हो गया तो अगर overall देखा जाए तो software ने sale का call दिया था थोड़ा भूद moment किया नीचे का तरब target 1 पी hit किया था बट इस call को हम लोग उतना strong call नहीं बोलेंगे उतना strong call ही था नहीं market का हिसाब से भी उतना अच्छा moment नहीं था तो ऐसा दिन में बहुत सरा call बनता है जिसमें हम लोग कुछ में condition match होता है बहुत सरा में condition match नहीं होता है बट एक perfect call या आपको एक अच्छा result दे के जा सकता है अगर हम लोग perfect call का बात करें तो perfect call उस सबसे पगरा जाता है जैसा market में कुछ time ऐसा होता है जो market में rally नहीं चलता है सारा condition match है मगर फिर भी market में rally नहीं है तो वो किसी का भी हाथ में नहीं है software भी कुछ नहीं कर सकता है जो यहाँ पर market moment नहीं किया सारा condition match था बट आपको condition को match करते हुई काम करना है बीना condition का काम नहीं करना है और जहाँ पर condition match होगा आप वहाँ से trade कीजे वहले आपको ज्यादा profit नहीं मिल रहा है बट आपको ज्यादा loss भी नहीं होने देगा तो lost रोगना भी one kind of profit होता है तो मेरा software में काफे साधा call बनता है बट हम लोग उसी call को identify करते है या पकरते है जिसमें हम लोग का condition match होता है तो condition में एक star बोद important चीज़ है यह जो दोनों line pink होके नीचे जा रहा है एक संकेत है नीचे का ribbon जो red हो रहा है green हो sellers बर रहा है green मतलब buyers बर रहा है बट इसका main factor होता है middle का white line जो कहां से white line का नीचे आया और कहां से white line को तोर के उपर चला गया तो यह 2-3 condition है अगर यह 2-3 condition properly match होता है और market में भी थोरा सा moment रहता है तो अच्छा खासा हम लोग result निकाल के देते हैं तो यह जो software है not only for trendy market sideways market मे इसमें भी अच्छा काम करके जाता है तो not only nipty इसमें आप cash future commodity options सब में ही देख सकते हैं logic बहुत ही simple है तो आज को market में moment नहीं था इसलिए moment नहीं दिखा जैसे हमें साब both clients बोलता है जो हम मैं स्रीप trendy market का उपर ही videos बनाता हूं तो obviously यह trendy market में भी काम करता है और sideways market में भी यह आपको loss खाने से काफी हद तक बचाता है तो loss खाने से बचना भी मुझे लगता है one kind of profit है अगर आप इस market में काम कर रहे है और expectation का जैसा result नहीं ला पार है बट loss कर रहे है continue तो यह indicator hopefully आपको काफी हद तक help करेगा तो इस indicator को एक बाद ट्राइ करके देख सकते हैं अगर आप इसका कुछ live demonstration लेना चाहते है और इस market related अगर आपको मेरा और भी कुछ वीडियो देखना है तो वीडियो का नीचे मेरा चैरे कर लिंक दिया हुआ है चैनल पे जाए काफी सारा वीडियो आपको मिलेगा 2-5 वीडियो टाइम निकल के देख लीजे एक idea हो जाएगा ज जरूर एक comment कीजिए थाकि new client को इसका benefit का बारे में पता चले तो चलिए वीडियो अच्छा लगेगा तो like and share जरूर कीजिए first time चैनल को देख रहे हैं तो subscribe करना ना भूलिए और इस market related अगर बहुत सरा आपको और भी मुरा वीडियो देखना है तो वीडियो का नीचे जो description है वहाँ पर जाके देखिए चैनल का लिंक दिया हुए आप वहाँ से जाके काफी सारा वीडियो देख सकते हैं thank you thank you so much goodbye